जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। उम्मीद है कि आप सभी स्वस्थ होंगे। साथियों, आज की इस क्लास में हम सब पढ़ने वाले हैं यूपी की नदी तंत्र, झीलें तथा सिंचाई के बारे में, जो कि आने वाली सभी प्रतियोगी परीक्षाओं की दृष्टि से अत्यंत महत्वपूर्ण है और किसी न किसी प्रतियोगी परीक्षा में पूछी जा चुकी है। तो ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाली है, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा और वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कीजिएगा। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। आइए देखते हैं, जैसे हमारा पहला क्वेश्चन है, निम्न में से किस नदी को राष्ट्रीय जलमार्ग संख्या एक के रूप में प्रयुक्त किया जा रहा है? देखिए कितना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जो कि यूपी पीसीएस सन 2004 में पूछा हुआ है। हमारा ऑप्शन है A Ganga, B Yamuna, C Brahmaputra, D Narmada. जिसमें हमारा राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा गंगा नदी, जिसे राष्ट्रीय जलमार्ग के रूप में प्रयुक्त किया जा रहा है। बढ़ते अपने नए क्वेश्चन की तरफ। उत्तर प्रदेश की सबसे लंबी नहर कौन सी है? घाघरा नहर, केन नहर, निचली गंगा नहर, शारदा नहर। तो हमारा राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा शारदा नहर, जो कि उत्तर प्रदेश की सबसे लंबी नहर है। बढ़ते अपने नए क्वेश्चन की तरफ। निम्न में से कौन उत्तर प्रदेश की पेयजल परियोजना है? देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जो कि यूपी पीसीएस मुख्य परीक्षा सन 2002 में और यूपी पीसीएस 2003 में पूछा हुआ है। हमारा ऑप्शन ए है शारदा सहायक नहर परियोजना, ज्ञानपुर पंप नहर परियोजना, गोकुल बैराज परियोजना, डी पथराई बांध। जिसमें हमारा राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा गोकुल बैराज परियोजना, जो कि उत्तर प्रदेश की पेयजल परियोजना है। बढ़ते अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। केंद्र द्वारा किस नदी को राष्ट्रीय नदी घोषित किया गया? ऑप्शन है गोदावरी को, नर्मदा को, गंगा को, कृष्णा को। तो गाइस, तो I hope आप सभी को पता होगा, गंगा नदी को सन 2008 में राष्ट्रीय नदी घोषित किया गया। बढ़ते अपने नए क्वेश्चन की तरफ। हथनी कुंड परियोजना किस नदी पर स्थित है? गंगा, यमुना, सरयू, रामगंगा। इसमें हमारा राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा यमुना नदी। यमुना नदी पर हथनी कुंड परियोजना स्थित है। बढ़ते अपने नए क्वेश्चन की तरफ। माता टीला परियोजना है बेतवा पर, कृष्णा पर, गोदावरी पर, पेरियार पर। इसमें हमारा राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा बेतवा नदी पर माता टीला परियोजना स्थित है। बढ़ते अपने नए क्वेश्चन की तरफ।
निम्न में कौन सुमेलित नहीं है? आपको बताना है कि इनमें से कौन सा सुमेलित नहीं है। राजघाट बांध यमुना नदी, रानी लक्ष्मीबाई बांध बेतवा नदी, रिहंद बांध रिहंद, माता टीला बेतवा। तो इसमें हमारा राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, राजघाट, जो कि बेतवा नदी पर है, यमुना नदी पर नहीं। तो हमारा राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। बढ़ते हैं अपने नए क्वेश्चन की तरफ। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? ऑप्शन ए है बिठूर गंगा, गोरखपुर राप्ती, जौनपुर सई, कौशाम्बी यमुना। देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि पीसीएस में 2010 में पूछा हुआ है। बिठूर जो कि गंगा नदी किनारे है, गोरखपुर जो कि राप्ती नदी किनारे है, जौनपुर जो कि गोमती नदी के किनारे है। तो यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। यहाँ पे जौनपुर सई नदी दिया हुआ है जो कि गलत है, ये गोमती नदी के किनारे होगा। बढ़ते अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। राजघाट बांध एवं नहर परियोजना उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश सरकार के बराबर बराबर सहयोग वाली संयुक्त परियोजना है जो बनाई गई है यमुना पर, चंबल पर, बेतवा पर, केन पर। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, बेतवा नदी पर राजघाट बांध एवं नहर परियोजना उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश सरकार के बराबर बराबर सहयोग से बनाई गई परियोजना है। बढ़ते अपने नए क्वेश्चन की तरफ। निम्न में से कौन सा बांध बेतवा नदी पर बनाया गया है? पीसीएस में 2015 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। हमारा ऑप्शन है लवकुश बैराज, रिहंद बांध, शारदा बैराज, राजघाट बांध। तो इसमें हमारा राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, राजघाट बांध, जो कि बेतवा नदी पर बनाया गया है। बढ़ते अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। फुलहर झील भारत के किस राज्य में स्थित है? देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि यूडीए, एलडीए 2006, यूपीपीसी 2009 में पूछा गया क्वेश्चन है। हमारा ऑप्शन ए है मध्य प्रदेश में, बी है बिहार में, उत्तराखंड में, उत्तर प्रदेश में। तो यहाँ हमारा राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, उत्तर प्रदेश के पीलीभीत में फुलहर झील स्थित है। बढ़ते अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। परीक्षा बांध किस नदी पर अवस्थित है? हमारा ऑप्शन है बेतवा, केन, रिहंद, राप्ती। देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि पीसीएस मेंस 2008 में पूछा गया क्वेश्चन है। तो इसमें हमारा राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, बेतवा नदी। बेतवा नदी पर परीक्षा बांध अवस्थित है। बढ़ते अपने अगले क्वेश्चन की तरफ।
110 मीटर ऊंचा जलप्रपात प्रदेश की किस नदी पर स्थित है? ऑप्शन है रिहंद नदी, टोंस नदी, बेलन नदी, सोन नदी। तो इसमें हमारा राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, टोंस नदी, जिस पर 110 मीटर ऊंचा बिहार जलप्रपात स्थित है। बढ़ते अपने नए क्वेश्चन की तरफ। उत्तर प्रदेश में सबसे ऊंचा बांध कौन सा है? ऑप्शन है माता टीला, मेजा, रिहंद, रामगंगा बांध। देखिए अभी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि यूपी पीसीएस में 2007 में पूछा गया क्वेश्चन है। तो इसमें हमारा राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, रामगंगा उत्तर प्रदेश का सबसे ऊंचा बांध है। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। निम्न में से किस नदी का तटवर्ती क्षेत्र अवनालिका क्षरण के लिए प्रसिद्ध है? I hope आप सभी लोग को इसका आंसर जरूर पता होगा। ऑप्शन ये है केन, बेतवा, चंबल, गंडक। तो हमारा राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, चंबल नदी, जो कि अवनालिका क्षरण के लिए प्रसिद्ध है। बढ़ते अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। निम्न में से किस नदी के तट पर गोरखपुर स्थित है? देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि समीक्षा अधिकारी मुख्य 2013 में पूछा गया क्वेश्चन है। ऑप्शन ए है घाघरा नदी, गंडक नदी, राप्ती नदी, सरयू नदी। तो इसमें हमारा राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, राप्ती नदी। राप्ती नदी के तट पर गोरखपुर शहर स्थित है। बढ़ते अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। निम्न में से कौन नदी उत्तर दिशा में नहीं बहती है? ऑप्शन है चंबल, बेतवा, केन, गंडक। तो हमारा राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, गंडक नदी उत्तर दिशा में नहीं बहती है। बाकी ये तीनों नदियां उत्तर दिशा में बहती हैं। बढ़ते अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। भारत के किस राज्य में सर्वाधिक सिंचाई नलकूप से होती है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि यूपी पीसीएस 2005 में पूछा गया क्वेश्चन है। ऑप्शन ये है मध्य प्रदेश, बिहार, राजस्थान, उत्तर प्रदेश। इसमें हमारा राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, उत्तर प्रदेश। तो गाइस देखिए जितने भी क्वेश्चन है सभी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि यूपी पीसीएस में पूछे गए क्वेश्चन हैं। तो हम उम्मीद करते हैं कि आने वाली अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं जैसे यूपी ट्रिपल सी पेट, यूपी पुलिस, समीक्षा अधिकारी इत्यादि परीक्षाओं में जरूर पूछे जाएंगे। बढ़ते अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। निम्न में कौन सबसे लंबी नहर है? देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो निजी सचिव 2013 में पूछा गया है। पूर्वी यमुना नहर, शारदा नहर, निचली गंगा नहर, ऊपरी गंगा नहर। इसमें हमारा राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, शारदा नहर, जो कि सबसे लंबी नहर है प्रदेश की। बढ़ते अपने अगले क्वेश्चन की तरफ।
गंगा के दाहिने किनारे पर नहीं है। स्वास्थ्य शिक्षा 2005 में पूछा गया क्वेश्चन है। ए प्रयागराज, हरिद्वार, वाराणसी, कानपुर। हमारा राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, वाराणसी, जो कि गंगा नदी के दाहिने तट पर स्थित नहीं है। बढ़ते अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। उत्तर प्रदेश एवं मध्य प्रदेश राज्यों की संयुक्त राजघाट नदी घाटी परियोजना स्थापित की गई है। ऑप्शन है ए केन नदी पर, सोन नदी पर, चंबल नदी पर, बेतवा नदी पर। तो हमारा राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, बेतवा नदी पर उत्तर प्रदेश एवं मध्य प्रदेश राज्यों की संयुक्त राजघाट नदी घाटी परियोजना स्थापित की गई है। बढ़ते अपने नए क्वेश्चन की तरफ। गोविंद बल्लभ पंत सागर अवस्थित है बुलंदशहर में, ललितपुर में, मिर्जापुर में, सोनभद्र में। I hope आप सभी लोग को इसका आंसर ऑलरेडी पता होगा। हमारा राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, सोनभद्र में। सोनभद्र में गोविंद बल्लभ पंत सागर अवस्थित है। बढ़ते अपने नए क्वेश्चन की तरफ। अर्जुन बांध नहर से लाभान्वित जिला है। यूपी पीसीएस प्री 2007 का पूछा हुआ क्वेश्चन है। एटा, इटावा, गोरखपुर, हमीरपुर। हमारा राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, हमीरपुर। हमीरपुर जो है कि अर्जुन बांध नहर से लाभान्वित जिला है। बढ़ते अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। रानी लक्ष्मीबाई बांध अवस्थित है। देखिए यूपी पीसीएस मेंस में पूछा हुआ क्वेश्चन है जो कि 2009 में आया हुआ है। ऑप्शन ए है बेतवा नदी पर, रिहंद नदी पर, केन नदी पर, टोंस नदी पर। इसमें हमारा राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, बेतवा नदी पर रानी लक्ष्मीबाई बांध अवस्थित है। बढ़ते अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। गोविंद बल्लभ पंत सागर जलाशय स्थित है उत्तर प्रदेश में, छत्तीसगढ़ में, झारखंड में, उत्तराखंड में। देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि यूपी पीसीएस 2006 में पूछा गया क्वेश्चन है। इसमें हमारा राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, उत्तर प्रदेश में। उत्तर प्रदेश में गोविंद बल्लभ पंत सागर जलाशय स्थित है। बढ़ते अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। उत्तर प्रदेश में सिंचाई का सबसे बड़ा स्रोत है। देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि पीसीएस मुख्य परीक्षा 2015 में पूछा गया क्वेश्चन है। ऑप्शन ए है नहर से, बी तालाब, सी नलकूप, डी कुआं। तो इसमें हमारा राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, नलकूप से।
बढ़ते अपने नए क्वेश्चन की तरफ। निम्न में कौन नदी यमुना की सहायक नहीं है? देखिए उत्तर प्रदेश पुलिस 2019 में पूछा गया क्वेश्चन है। केन, बेतवा, चंबल, कल्याणी। इसमें आपका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, कल्याणी। बाकी ये तीनों नदियां यमुना की सहायक नदी हैं, केन, बेतवा, चंबल, जो कि मध्य प्रदेश से आकर के मिलती हैं। बढ़ते हैं अपने नए क्वेश्चन की तरफ। निम्न में कौन नदी उत्तर प्रदेश में प्रवाहित नहीं होती है? देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, समीक्षा अधिकारी 2021 में पूछा हुआ एक क्वेश्चन है। ऑप्शन ए है सोन नदी, हिंडन नदी, गंडक नदी, शारदा नदी। तो इसमें हमारा राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, गंडक नदी, जो कि उत्तर प्रदेश में प्रवाहित नहीं होती है। तो गाइज I hope आप सभी लोगों को क्वेश्चन अच्छे से समझ आए होंगे और कोई भी डाउट हो तो कमेंट करके ज़रूर पूछ लीजिएगा। मिलते हैं नए क्लास में UP Special की एक नई टॉपिक के साथ। तब।